नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी को एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel S1 coaching centre में। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग एक बार फिर से साइंस का प्रैक्टिस सेट करने जा रहे हैं, जिसमें आज के वीडियो में हम लोग प्रैक्टिस सेट पंद्रह करेंगे, ठीक है। चौदह तक ऑलरेडी हो चुका है, जिसने नहीं देखे वो चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं, ठीक है। और हाँ, ये जो प्रैक्टिस सेट है ना, ना सिर्फ रेलवे वालों के लिए बल्कि और भी किसी भी कंपटीशन की तैयारी करने वालों के लिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो इसलिए कोई भी इस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए आज के प्रैक्टिस सेट का सबसे पहला क्वेश्चन क्या है। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है कि किस रोग से पीड़ित रोगी को कार्बोहाइड्रेट की अधिक मात्रा लेने से मना किया जाता है। बताइए किस रोगी को कार्बोहाइड्रेट की अधिक मात्रा लेने से मना किया जाता है? दामा वाले को, मलेरिया वाले को, मधुमेह को, या फिर देखिए मधुमेह को इंग्लिश में डायबिटीज भी बोलते हैं, ठीक है, या फिर उपयुक्त सभी। तो देखिए मधुमेह या डायबिटीज रोगियों को कार्बोहाइड्रेट की अधिक मात्रा में लेने से मना किया जाता है, ठीक है। चलिए इसके बारे में भी कुछ जान लेते हैं। देखिए बहुत अधिक कार्बोहाइड्रेट लेने से रक्त शर्करा का स्तर जो है वो बढ़ सकता है। उच्च रक्त शर्करा, जिसको हम लोग हाइपरग्लेसेमिया भी बोलते हैं, आपको मधुमेह के खतरे में डाल सकता है। कुछ लोग जो पर्याप्त कार्बोहाइड्रेट का सेवन नहीं करते हैं उनमें निम्न रक्त शर्करा यानी कि हाइपोग्लाइसेमिया होता है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर दो देखिए क्या है, बोलता है कि नींद की बीमारी, जिसको इंग्लिश में स्लीपिंग सिकनेस बोलते हैं, किस प्रोटोजोआ के कारण होता है? तो बताइए किस प्रोटोजोआ के कारण होता है? अमीबा के कारण, पैरामीशियम के कारण, प्लाज्मोडियम वाइवेक्स के कारण, या फिर ट्रिपेनोसोमा के कारण। तो देखिए नींद की बीमारी या स्लीपिंग सिकनेस जो बीमारी है ना, ये किसके कारण होता है? तो ट्रिपेनोसोमा नामक प्रोटोजोआ से होता है, ठीक है, यानी कि ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए इसके बारे में कुछ और जान लेते हैं। देखिए मानव अफ्रीकी ट्रिपेनोसोमियासिस, जिसे नींद की बीमारी के रूप में जाना जाता है, एक वेक्टर जनित परजीवी रोग है। यह ट्रिपेनोसोमा जीनस की प्रोटोजोआ के कारण होता है, जो त्सेत्से मक्खियों या फिर ग्लोसिना मक्खियों के काटने से मनुष्यों में फैलता है, जिन्होंने संक्रमित मनुष्यों या जानवरों से परजीवी प्राप्त किया होता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर तीन देखिए क्या है, बोलता है कि रेफ्रिजरेटर में ताप का नियंत्रण कौन करता है? तो बताइए रेफ्रिजरेटर में ताप का नियंत्रण कौन करता है? कंप्रेसर, स्टेबलाइजर, थर्मोस्टेट या फिर फ्रियॉन। तो देखिए रेफ्रिजरेटर में ताप का नियंत्रण जो है वो कौन करता है? तो फ्रियॉन करता है, ठीक है, यानी कि ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए रेफ्रिजरेटर में फ्रियॉन गैस का उपयोग किया जाता है। वे गैर ज्वलनशील, स्थिर और मध्यम रूप से जहरीली गैस होती है, जिसका उपयोग एरोसोल, प्रोपेलेंट और शीतलक के रूप में किया जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर चार देखिए क्या है, विटीकल्चर किससे संबंधित है? तो बताइए विटीकल्चर किससे संबंधित है? जैतून की खेती से, शुष्क खेती से, अंगूर की खेती से, या फिर खरपतवार नाशी प्रक्रिया से।
तो देखिए विटीकल्चर जो है वो संबंधित है किससे? तो अंगूर की खेती से, ठीक है, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए इसको हम लोग हिंदी में द्राक्षा कृषि भी बोलते हैं, द्राक्षा कृषि, ठीक है, और यहाँ पे विटीकल्चर भी बोलते हैं। तो द्राक्षा कृषि या विटीकल्चर अंगूर से संबंधित उद्यान विज्ञान की एक शाखा होती है। इसमें अंगूरों की बुवाई, पोषण, देखरेख और फल उत्पादन का अध्ययन करा जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए क्या है, बोलता है कि टू फोर डी संबंधित है किससे? तो बताइए टू फोर डी किससे संबंधित है? कवक से, नाशक जीन से, रोगवाहक से या फिर खरपतवार नाशी से। तो देखिए टू फोर डी जो है वो संबंधित है किससे? तो खरपतवार नाशी से, ठीक है, यानी कि ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए इसके बारे में कुछ और जानते हैं। देखिए फसलों में उगने वाले फालतू पौधों को खरपतवार कहते हैं और इस खरपतवार को नियंत्रण करने के लिए जिन रसायन का प्रयोग किया जाता है उसी को खरपतवार नाशी कहते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए टू फोर डी एक व्यापक रूप से इस्तेमाल किया जाने वाला शाकनाशी होता है जो चौड़ी पत्ती वाले खरपतवार को नियंत्रित करता है, जिसका उपयोग 1940 के दशक से कीटनाशक के रूप में किया जाता रहा है। इसका उपयोग टर्फ, लॉन, रास्ते के अधिकार, जलीय स्थलों, वानिकी स्थलों और विभिन्न प्रकार के खेतों, फलों और सब्जियों की फसलों सहित कई स्थानों पर किया जाता है। इसका उपयोग जो है वो खट्टे पौधों के विकास को विनियमित करने के लिए भी किया जा सकता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए क्या है, बोलता है कि किस तत्व की कमी से ऑस्टियोसिस रोग होता है? तो बताइए किस तत्व की कमी से ऑस्टियोसिस रोग होता है? फास्फोरस की कमी से, कैल्शियम की कमी से, सोडियम की कमी से या फिर मैग्नीज की कमी से। देखिए यहाँ पे ऑस्टियोसिस, ऑस्टियोसिस का मतलब हो जाता है हड्डी रोग, ठीक है, हड्डियों से संबंधित होता है। तो यहाँ पे किससे कमी हो जाएगा? तो फास्फोरस की कमी से होता है ऑस्टियोसिस रोग, ठीक है, यानी कि ऑप्शन ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं, यदि आपके शरीर में फास्फोरस की कमी होती है तो आपको हड्डियों से संबंधित कई लक्षणों का अनुभव हो सकता है, जैसे आपको हड्डियों में दर्द या नाजुक हड्डियां हो सकती है जो अधिक आसानी से टूट भी सकती है। तो ये सब फास्फोरस की कमी से दिखता है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सात देखिए क्या है, बोलता कि पटाखे की फूटने के बाद चमकता हुआ लाल रंग पटाखे में मौजूद किस धातु के कारण होता है? तो बताइए पटाखे की फूटने के बाद चमकता हुआ लाल रंग जो है वो पटाखे में मौजूद किस धातु के कारण होता है? जस्ता के कारण, गंधक के कारण, मैग्नीशियम के कारण या फिर स्ट्रोंशियम के कारण। तो देखिए ये होता है स्ट्रोंशियम के कारण, ठीक है, यानी कि ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
देखिए, स्ट्रोंशियम लवण जो है वो आतिशबाजी के लिए गहरा लाल रंग प्रदान करते हैं। स्ट्रोंशियम एक गहरा लाल रंग प्रदान करता है क्योंकि जब लवण में निहित स्ट्रोंशियम के संदीप्त परमाणु निम्न अवस्था में वापस जाते हैं तो विद्युत चुंबकीय विकिरण प्रदान करता है, जिसे दर्शक के द्वारा विकिरण रंग के रूप में देखा जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर आठ देखिए क्या है, बोलता है कि गुलाब से इत्र निकालने की विधि को किसने खोजा था? तो बताइए, गुलाब से इत्र निकालने की विधि को किसने खोजा था? जन्नत महल ने, असमत बेगम ने, नूरजहां ने या फिर मुमताज महल ने? तो देखिए, गुलाब से इत्र निकालने की जो विधि है ना, वो खोजा था किसने? असमत बेगम ने, ठीक है। ये असमत बेगम कौन थी? तो नूरजहां की माँ थी, नूरजहां की माँ थी असमत बेगम, ठीक है। देखिए, गुलाब के फूल के जिस इत्र का आविष्कार अजमेर में हुआ था वो मुगल बादशाह जहांगीर की बेगम नूरजहां जहां ने अपनी माँ असमत बेगम से करवाया था। दुनिया की पहली रिकॉर्डेड केमिस्ट टपुत्ती नामक एक महिला है जो एक इत्र निर्माता है, जिसका अस्तित्व बेबीलोनियन मेसोपोटामिया में बारह सौ ईस्वा पूर्व यानी कि क्यूनिफॉर्म टेबलेट पर दर्ज किया गया था। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए क्या है, बोलता कि मछलियों के यकृत तेल में किसकी प्रचुरता होती है? तो बताइए, मछलियों के यकृत तेल में किसकी प्रचुरता होती है? विटामिन ए की, विटामिन के की, विटामिन सी की या फिर विटामिन ई की? तो देखिए, मछलियों के यकृत तेल में ना वो विटामिन ए की प्रचुरता होती है, यानी कि ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए, मछलियों के यकृत में पाए जाने वाले तेल में विटामिन ए की प्रचुरता पाई जाती है। कॉड लीवर ऑयल एक आहार अनुपूरक है जो कॉड मछली गैडिडे के लिए लीवर से प्राप्त होता है। अधिकांश मछली के तेल की तरह इसमें omega three fatty acid, eicosapentaenoic acid जिसको हम लोग ई पी ए भी बोलते हैं, और डोकोसाहेक्सोनोइक एसिड यानी कि डी एच ए, ये सब प्रेजेंट रहता है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर दस देखिए क्या है, बोलता है कि धातु के तार में विद्युत धारा का प्रवाह किसके कारण होता है? तो बताइए किसके कारण होता है? इलेक्ट्रॉन के कारण, प्रोटॉन के कारण, न्यूट्रॉन के कारण या फिर पॉजिट्रॉन के कारण? तो देखिए, धातु के तार में विद्युत धारा का जो प्रवाह है वो होता है किसके कारण? तो इलेक्ट्रॉन के कारण, ठीक है, यानी कि ऑप्शन ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए, जब एक धातु के तार को उसके विपरीत सिरों पर लगाए गए विद्युत बल के अधीन किया जाता है तो ये मुक्त इलेक्ट्रॉन बल की दिशा में दौड़ते हैं और इस प्रकार जिसे हम विद्युत प्रवाह कहते हैं उसका निर्माण होने लगता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए क्या है, बोलता है कि लोहे की चादर को गैल्वेनाइजेशन करने के लिए उसे किसके घोल में डुबोया जाता है?
तो बताइए किसके घोल में डुबोया जाता है? जस्ता के घोल में, पित्तल के घोल में, टीन के घोल में या फिर सीसा के घोल में? तो देखिए लोहे की चादर को गैल्वेनाइजेशन करने के लिए उसे जस्ते के घोल में डुबोया जाता है, ठीक है, यानी कि ऑप्शन ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए गैल्वेनीकरण क्या होता है? तो गैल्वेनीकरण किसी धातु पर जस्ता की सुरक्षात्मक परत चढ़ाने की प्रक्रिया होता है या लोहे को जंग लगने से बचाने का एक मानक तरीका होता है। इसे संरक्षित की जाने वाली धातु को पिघले जस्ते में डुबाकर या फिर इलेक्ट्रोप्लेटिंग करके पूरा किया जा सकता है। यह 150 वर्षों से सिद्ध हो चुका है कि लोहे और स्टील पर पिघले जस्ते की कोटिंग से उन्हें जंग से बचा सकते हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 12 देखिए क्या बोलता है कि पौधे की वृद्धि दर रिकॉर्ड करने के लिए कैस्कोग्राफ का निर्माण किस भारतीय वैज्ञानिक ने किया था? तो बताइए पौधे की वृद्धि दर को रिकॉर्ड करने के लिए किस वैज्ञानिक ने केस्कोग्राफ का निर्माण किया था? सत्येंद्रनाथ बोस ने, जगदीश चंद्र बोस ने, चंद्रशेखर वेंकट रमन ने या फिर बीरबल साहनी ने? तो देखिए पौधे की वृद्धि दर रिकॉर्ड करने के लिए केस्कोग्राफ का जो निर्माण है वो किया था जगदीश चंद्र बोस ने, ठीक है, यानी कि ऑप्शन बीस का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए इसके बारे में कुछ जानते हैं। देखिए जगदीश चंद्र बोस ने पाया कि पौधे उत्तेजनाओं जैसे कि प्रकाश, उर्वरक या फिर जहर के संपर्क में आने पर प्रतिक्रिया में आगे बढ़ सकते हैं। उन्होंने केस्कोग्राफ नामक एक उपकरण का आविष्कार किया जो पौधों में बहुत छोटी गतियों को माप सकता था और इसका उपयोग पौधों की गति को मापने के लिए किया गया जो अलग-अलग उत्तेजनाओं के संपर्क में आने के कारण होती थी। उसके बाद क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए क्या है, बोलता कि मानव में डायफ्राम का प्रयोग निम्नलिखित में से किस क्रिया के लिए किया जाता है? तो बताइए किस क्रिया के लिए किया जाता है? पाचन के लिए, उत्सर्जन के लिए, श्वसन के लिए या फिर जनन के लिए? तो देखिए मानव में डायफ्राम का जो प्रयोग है वो किया जाता है श्वसन के लिए, ठीक है, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए इसके बारे में कुछ और जानते हैं। देखिए डायफ्राम वह मांसपेशी होता है जो छाती, जिसको वक्ष भी बोलते हैं, गुहा को पेट से अलग करती है। डायफ्राम श्वसन की मुख्य मांसपेशी होता है। जब कोई व्यक्ति हवा अंदर लेता है तो डायफ्राम की मांसपेशियां का संकुचन प्रेरणा के दौरान फेफड़ों को फैलाता है। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए क्या है, बोलता कि वायु में ध्वनि का वेग क्या होता है? तो बताइए वायु में ध्वनि का वेग क्या होता है? तापमान के बढ़ने से घटता है या फिर तापमान के घटने से बढ़ता है या फिर तापमान पर आश्रित नहीं रहता है या फिर तापमान के घटने से वायु का वेग भी घटता है। देखिए वायु में ध्वनि का जो वेग है वो कैसा होता है? तो तापमान के घटने से घटता है, ठीक है, यानी कि ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए ध्वनि का जो वेग होता है वो तापमान के वर्गमूल के समानुपाती होता है, ठीक है, यानी कि हम कह सकते हैं कि जैसे जैसे तापमान बढ़ता है ध्वनि का वेग भी बढ़ता है, जैसे जैसे तापमान घटता है ध्वनि का वेग भी घटते चलता है, ठीक है, यानी कि हम कह सकते हैं कि जो ध्वनि का जो वेग है वो तापमान के क्या होता है, वर्गमूल के समानुपाती होता है, ठीक है।
उसके बाद क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए क्या है, बोलता है कि निम्नलिखित में से कौन सी गैस है जो उच्चतम उसमें मान रखती है? तो बताइए कौन सी गैस उच्चतम उसमें मान रखती है? प्राकृतिक गैस, कोयला गैस, भाप अंगार गैस या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए भाप अंगार गैस जो है वो उच्चतम उसमें मान रखती है, ठीक है, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए इसके बारे में कुछ और जान लेते हैं। देखिए भाप अंगार गैस, जिसको वाटर गैस भी बोलते हैं, एक संश्लेषित गैस है जिसमें कार्बन मोनोऑक्साइड सीओ और हाइड्रोजन गैस एच टू शामिल होता है। लाल तप्त कार्बन ईंधन जैसे कोक के ऊपर से भाप गुजरने की प्रक्रिया के द्वारा इसका निर्माण किया जाता है। भाप और हाइड्रोकार्बन की प्रतिक्रिया स्वरूप मिश्रित गैस उत्सर्जित होती है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए क्या है, मतलब एक्यूपंक्चर क्या है? तो बताइए एक्यूपंक्चर क्या है? हृदय का एक रोग है, ट्यूब और टायर की सफाई है, या फिर सुइयों के माध्यम से उपचार की एक विधि है, या फिर एक उपचार संवर्धन है। तो देखिए एक्यूपंक्चर क्या है, तो सुइयों के माध्यम से उपचार की एक विधि है, ठीक है, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए इसके बारे में कुछ और देख लेते हैं। देखिए एक्यूपंक्चर बाल पतली सुइयों का उपयोग करके किया जाता है। अधिकांश लोगों को कुछ बिंदुओं पर सुई लगने पर हल्का दर्द महसूस होने की शिकायत होती है। सुइयों को केवल उस बिंदु तक डाला जाता है जहां दबाव या दर्द महसूस होता है। उपचार के दौरान सुइयों को गर्म नहीं किया जा सकता है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए क्या है, बोलता है कि निम्न में से कौन ऊर्जा प्रदान नहीं करता है? तो बताइए इनमें से कौन ऊर्जा प्रदान नहीं करता है? प्रोटीन, विटामिन, वसा या फिर कार्बोहाइड्रेट। तो देखिए इनमें से विटामिन जो है वो ऊर्जा प्रदान नहीं करता है, ठीक है, यानी कि ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए विटामिन से हमारे शरीर को ऊर्जा प्राप्त नहीं होती है, क्योंकि विटामिन जो है वो रक्षात्मक भोज्य पदार्थ होता है, ठीक है, शरीर को रक्षा करने का काम करता है। और शरीर को ऊर्जा देने का जो कार्य है वो कौन करता है? कार्बोहाइड्रेट करता है, जो 50 से 70 प्रतिशत तक ऊर्जा प्रदान कर सकता है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 18 देखिए क्या है, बोलता है कि पायरोमीटर से क्या मापा जाता है? तो बताइए पायरोमीटर से क्या मापा जाता है? उच्च ताप, विद्युत आवेश, निम्न ताप या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए पायरोमीटर से मापा जाता है उच्च ताप, ठीक है, यानी कि ऑप्शन ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए पायरोमीटर एक प्रकार का थर्मल सेंसर होता है जिसका उपयोग सतह के उच्च तापमान को मापने के लिए किया जाता है। अक्सर बड़ी भट्टियों या भट्टियों में ये उपकरण उत्सर्जित थर्मल विकिरण से किसी वस्तु या सतह का तापमान मापते हैं, जिसे हम लोग रेडियोमेट्री भी कह सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिए क्या है, बोलता है कि किससे टेप रिकॉर्डर की टेप लेपित रहता है? तो बताइए किससे लेपित रहता है? कैल्शियम ऑक्साइड से, जिंक सल्फेट से, फेरोमैग्नेटिक चूर्ण से या फिर इनमें से कोई नहीं।
तो देखिए टेप रिकॉर्डर की जो टेप है वो लेपित रहता है किससे? फेरोमैग्नेटिक चूर्ण से, ठीक है। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। वैसे भी देखिए फेरोमैग्नेटिक मीन्स क्या होता है? चुंबक का चूर्ण, मैग्नेटिक मीन्स चुंबक होता है, तो चुंबक का चूर्ण भी बोल सकते हैं इसको। देखिए टेप रिकॉर्डर रिकॉर्डिंग प्रणाली जो ध्वनि तरंगों को रिकॉर्ड करने और पुनः उत्पन्न करने के लिए विद्युत चुंबकीय घटनाओं का उपयोग करती है। टेप में एक प्लास्टिक बैंकिंग होती है जो चुंबक पाउडर के छोटे-छोटे कणों की एक पतली परत से लेपित रहता है, ठीक है। उसके बाद इस सेट का आखिरी क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20 देखिए क्या है, बोलता है कि जब इनो का लवण जल में डाला जाता है तो बुलबुले बनते हैं, तो बताइए इसका क्या कारण है? ऑक्सीजन या फिर हाइड्रोजन सल्फाइड या फिर कार्बन डाइऑक्साइड। देखिए जब इनो का लवण जल में डाला जाता है तो बुलबुले बनता है, इसका कारण क्या है? तो कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए कार्बन डाइऑक्साइड को पानी के अंदर सोडियम साइट्रेट के साथ रहना पसंद नहीं होता है, इसीलिए वह फटाफट बाहर निकलने की कोशिश करता है, यानी कि पानी और सोडियम सिट्रेट का मिश्रण उसे बर्तन में बनाए रखने की कोशिश करता है और नतीजा क्या होता है? तेजी से बुलबुले बनता है और फूटने लगता है। तो फ्रेंड्स इतना ही था। तो कैसे लगा ये वीडियो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक अगले सेट को लेकर के, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।